हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो दोस्तों ये है आपके BSc 1st year का 2018 का। अब आप सोच रहे होगे कि भाई 2018 का पेपर हमें बताने से क्या मतलब है, 2019 का बताओ, 20 का बताओ। तो देखो 20 में तो कई कॉलेज में तो एग्ज़ाम हुआ ही नहीं, तो उनका पेपर आया नहीं हमारे पास। और 2019 के पेपर मैंने कंप्लीट आपको करवा दिए, तो वो कहाँ मिलेंगे, वो आपको botany की BSc 1st year की botany की कोई सी भी प्लेलिस्ट जाकर देखोगे वहाँ पर आपको 2019 के पेपर मिल जाएंगे। अब इनको करवाने से क्या फ़ायदा है, तो मैं आपको बता दूं कि इन क्वेश्चंस को करने से ये फ़ायदा है। ये क्वेश्चन आपको पता है पिछले 5 साल के, यानी 5 ईयर के क्वेश्चन, 5 ईयर के क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं। इनसे अनुभव होता है, कैसा पेपर आता है, किस पैटर्न पर आता है, सारी चीज़ें आपको इनसे क्लियर होती है। तो मैं इनको पहले आपको दो एक साल के करवा चुका हूँ। अब यह है 2018 का फर्स्ट पेपर, यानी कंटिन्यू 3 दिन तक ये फर्स्ट सेकंड थर्ड पेपर आएगा। फिर 2017 के, तो आपको 15 जनवरी या 20 जनवरी तक मैं पूरे पेपर क्लियर करवा के और इनके जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उनके आंसर सहित पूरी क्लासेज में कंटिन्यू दे दूंगा। तो आपको घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। वीडियो को लाइक करना है और अपने ही जो फ्रेंड है फर्स्ट ईयर वाले उनको शेयर करना है। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना है। और मेरा नाम आप जानते ही हो, मेरा नाम है मनीष। तो चलते हैं हम क्लास की ओर। इसमें क्वेश्चन है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रिक्त स्थान है। अब देखना आपको कितने क्वेश्चंस का आंसर इसमें से आता है जो आपको खुद को मन में करना है, और जिनका नहीं आता है और जिनको अच्छे से आता है आपको उनका क्या करना है, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है ताकि हम उनको भी कवर करवा देंगे आपकी जो लॉन्ग क्लास करवाएंगे उनमें। और मैं एक ऑब्जेक्टिव, अ, क्वेश्चंस की एक क्लास लेकर आऊँगा, उसमें मैं आंसर नहीं बताऊँगा आपको, उसमें ओनली सिर्फ मैं क्वेश्चन बताऊँगा किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं और कितने ऑप्शन आते हैं, तो वो सारी चीज़ें इसमें, अ, क्लियर हो जाएगी आपको। तो चलो यहाँ पर इंस्ट्रक्शन देख सकते हो जो भी है आपके, अ, नियम है। और अब यार यहाँ पर 33 नंबर का एक, अ, पेपर है, तो आप सोचते हो कि सर हमारे तो 50 नंबर का आता है और ऐसा है सर वैसा है, तो आपको घबराना नहीं। आपको यहाँ पर पेपर देखना है, क्वेश्चन देखने हैं किस प्रकार के, आप चाहे आपके कितने भी नंबर का क्वेश्चन पेपर आए उससे बिल्कुल नहीं घबराना। और जो मेरे बाहर की आवाज़ आ रही है उसको अ, अवॉइड करना, क्योंकि यहाँ पर, अ, मैं आज घर हूँ तो रास्ते के पास घर है, तो यहाँ पर बाहरी आवाज़ आ रही है, तो थोड़ी देर के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आपके देखो यहाँ पर निम्न संक्षिप्त उत्तर देना, यानी कि शॉर्ट में उत्तर देना, यानी कि आपको ये जो रिक्त स्थान है इनको फील करना है, इनके एक वर्ड में आंसर लग जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा है कि जो ओमिनस से, अ, सेकुला एंड सेकुला, अर्थात ई नई, अ, कोशिकाएं पूर्व स्थापित जीवित कोशिकाओं से बनती है, ये कथन किस वैज्ञानिक ने कहा था। अब देखो भाई मैंने ये क्वेश्चन आपको करवा दिया और इसका आंसर क्या है वो मैं आपको नहीं बताऊंगा। देखो आर डी रूट, हम्म, कुछ, अ, मैंने ये क्वेश्चन क्यों क-, पहले करवाया था, ठीक है। तो अगर इस वैज्ञानिक का नाम मुझे याद आ गया तो मैं आपको बता सकता हूँ, बट मैं नहीं बताऊंगा, आपको पता होना चाहिए। मेरी पुरानी क्लास देखते हो तो आपको पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लाज्मा कला के आंतरिक प्रोटीन होते हैं, तो रिक्त स्थान यहाँ पर फील करना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, माइटोकॉन्ड्रिया के एफ वन कण क्या कहलाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल्जी उपकरण का कार्य क्या है, गोल्जी बॉडी का, यहाँ पर आपसे कार्य पूछा है गोल्जी बॉडी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाइड्रोजन पैराऑक्साइड, हाइड्रोजन जो पैराऑक्साइड है उपापचय, तो ये कोशिका अंग यानी कौन से कोशिका अंग में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैक्टीरिया का गुणसूत्र क्या है। नेक्स्ट है, क्रोमेटिड की संरचनात्मक इकाई, क्रोमेटिड की, ठीक है, तो क्या हो सकती है भाई, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना इसका। केंद्रक का विभाजन क्या कहलाता है। नेक्स्ट है, अब वो कौन सी अवस्था है उसके दौरान आपको सिनेप्टिनिमल सम्मिश्रण दिखाई देते हैं। भाई मैंने ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पुरानी क्लासेज में भी क्वेश्चन करवाए हैं आपको। कॉर्नबर्ग का अब जो क्या है ये एंजाइम है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको क्लियर कर लेना है। नेक्स्ट है, न्यूक्लिक अम्ल के द्वारा खोजी गई, यानी किसने न्यूक्लिक अम्ल की खोज की थी भाई, तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। और बीडल एंड टीटम का जो यहाँ पर सिद्धांत था तो उसके बारे में मैंने देखो आपको क्लासेज में बताया था और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में भी बताया था। तो आप क्या करते हो, पूरी क्लास नहीं देखते हो, इसकी वजह से वो आपके क्वेश्चन छूट जाते हैं, ठीक है। और अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो। तो ये परिकल्पना जो इनका सिद्धांत था उसके बारे में आपको इस क्वेश्चन में बताना है। नेक्स्ट आपका मीराबिलिस जलापा के पुष्प रंग का गुण, तो भाई किसका उदाहरण आपको बता देना है यहाँ पर। क्वेश्चन एम, क्वेश्चन एन है ने, अब यहाँ पर खालिस्तान में आपको भरना है कि ने मीठी मटर का संलग्न जीन्स से संबंधित गुणों का अध्ययन किया। तो भाई किसने किया था इन मीठी मटर पर संलग्न जीन्स से संबंधित गुणों का अध्ययन किसने किया था बता देना है यहाँ पर। और अब नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका उच्च जीवों में कोशिका द्रव्य जीन्स, तो भाई के किसमें पाए जाते हैं, ठीक है। तो भाई ये क्वेश्चन आपको करवाने का मतलब आप समझ सकते हो कि ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट है, प्रीवियस ईयर पेपर के सारे क्वेश्चन क्लियर करने के बाद बहुत बेनिफिट होता है। और हेटेरोसिस शब्द है वो किसने प्रतिपादित किया था वो बता देना है आपको। I R eight and T N one, तो ये किस पादप की नई किस्म है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, मैंने बता दिया भाई, बता दिया ये आंसर बता दिए मैंने, ठीक है, इनके आंसर तक बता दिए मैंने भाई, ये क्वेश्चन करवा दिया आपको। फर्स्ट है कोशिका भित्ति की संरचना, स्थूलन व कार्यों का वर्णन। भाई कोशिका भित्ति पूरी क्लास ली है मैंने इसके बारे में, ठीक है, क्लासेज में पूरा बताया। परिवर्तनशील तत्वों का वर्णन। और हाँ, botany की क्लास प्लेलिस्ट में जाओ देखो, वहाँ पर पुराने पेपर मिलेंगे उनको देखो, सब कुछ प्लेलिस्ट में मिलेगा। फ़र्स्ट ईयर का जूलॉजी, botany, केमिस्ट्री तीनों के तीनों सब्जेक्ट क्या ऑल क्लासेज मिलेंगी भाई अपने चैनल पर। नेक्स्ट है विभिन्न प्रकार के जीन और लैक ऑपरन धारणा। देखो यहाँ पर आपके क्वेश्चन होता है, यहाँ पर दो नंबर है, अब यहाँ पर अथवा में दे दिया, अब आप या तो इसको कर लो या इसको कर लो, बात एक है, एक क्वेश्चन करना है इनमें से, टोटल चार क्वेश्चन करने होते हैं प्रत्येक भाग में से एक एक करते हुए। देखो कोई भी क्वेश्चन आप करते हो तो उनका आपको इंस्ट्रक्शन जो भी है उसके निर्देश है, तो उनको एक बार अच्छे से देख लेना है, क्या पूछा है, किस तरीके से आपको करना है क्वेश्चन। नेक्स्ट है टिप्पणी लिखनी है, तो विभिन्न प्रकार के gene, types of various genes, ठीक है। और नेक्स्ट है लैक ऑपरेन कंसेप्ट, ठीक है, लैक ऑपरेन कंसेप्ट यानी धारणा बतानी है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पर यह हथवा में है क्वेश्चन नंबर तीन का, प्लाज्मिड क्या होते हैं और प्लाज्मिड का वर्गीकरण लिखिए, ठीक है। तो प्ला प्लाज्मिड वो क्या होते हैं, ठीक है, और इनका जो वर्गीकरण है वो किस प्रकार होता है, किस तरीके से काम करता है, तो वो भी आपको इसमें बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, युग्म विकल्पी या अंतर्जीनी पारस्परिक क्रियाओं से आप क्या समझते हैं? युग्म विकल्पी, ठीक है, और अंतर्जीनी, ठीक है, पारस्परिक क्रियाएं, ठीक है, आपस में पारस्परिक का मतलब समझते हो एक दूसरे से रिलेशन, रिलेशन व्यक्त करता है, पारस्परिक एक दूसरे के करीब। तो क्रियाओं से आप क्या समझते हैं ये क्रियाएं, और इन क्रियाओं के प्रकार को उदाहरण सहित समझाओ भाई, उदाहरण सहित आपको इनको समझाना है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ का अथवा में, तो ये क्या है, आ, प्लाज्मा जीन, ठीक है। नेक्स्ट है पैरामीशियम में कप्पा कणों का भाग, पैरामीशियम है उसमें कप्पा कणों का भाग, ठीक है। तो क्वेश्चन चार, अब देखो इसमें से या तो आप ये क्वेश्चन कर लो तो आपको कितने मिलेंगे, छः के नंबर। अगर आप ये दो क्वेश्चन करते हो, दोनों पे टिप्पणी लिखते हो तो ये ले मिलेंगे आपको छः नंबर, एक के तीन, एक के तीन। तो मैं तो यही कहूँगा कि यार इसको करो ना आप एक ही क्वेश्चन को, इसमें इसका आंसर देते हो आप तो इसमें पाँच नंबर मिलते हैं, और एक ही नंबर का अगर ये छूट भी जाता है तो आपके यार ये पाँच नंबर तो फिक्स है ना, इसमें आपने कुछ गलत लिख दिया, इसमें एक दो मिला, इसमें दो मिला, तो यहाँ चार ही नंबर आते हैं, ये बात है। तो भाई अच्छे से तैयारी को कंटिन्यू बरकरार रखो। क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलेंगे अब, और आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है पर परागरित परागित फसलों में पादप प्रजनन की विभिन्न विधियों का वर्णन करो। विभिन्न जो विधियां हैं और फसल हैं परागित, उनका आपको क्या करना है, वर्णन करना है। अगर आप ये क्वेश्चन नहीं कर पाते हो छः नंबर का, तो फिर आपको क्या करना होगा, इनमें टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। तो दो टिप्पणी पूछिए, एक है उत्परिवर्तन की पादप प्रजनन में भूमिका, उत्परिवर्तन की पादप प्रजनन में भूमिका, और दूसरा है अंतः प्रजनन के प्रभाव, अंतः प्रजनन के प्रभाव। तो ये टिप्पणी यहाँ पर। अब आप बताओ कि मैं जो करवा रहा हूँ आपको ये कंटिन्यू, ये आपके लिए बेनिफिट वाल बेनिफिट है या नहीं इनसे। और BSc 1st year के botany का ये पेपर है, ठीक है, 2018। अब मैं सेकंड पेपर भी अपलोड करूँगा, थर्ड भी। अगर आप कहोगे तो मैं 2017 के पेपर अपलोड करूँगा, वरना मैं 19 के करवा दिया हूँ, 18 के, ठीक है। इनकी प्लेलिस्ट अलग बनाऊँगा या उनमें ही मिल जाएगी। अब ये क्वेश्चन मोस्ट है, पुराने पेपर इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आपको ये क्लियर कर लेने हैं। दूसरी बात, वीडियो को लाइक करना है और शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है, ताकि जो भी चीज़ें हम सिखाते हैं, बताते हैं, वो सारी चीज़ें आपके क्लियर होती रहे और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो। एंड आप बताओ आपकी क्या राय है कि मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की एक लंबी क्लास ले लूँ, तो जूलॉजी की भी और botany की दोनों की करवाऊँगा। केमिस्ट्री की आपको Pradeep sir करवा ही देंगे, तो आपको घबराना बिल्कुल नहीं है। एंड और कोई भी समस्या हो, प्रॉब्लम हो तो हमें बताओ ताकि हम सॉल्यूशन लेकर आएँ। और यार लाइक वगैरह किया करो, मोटिवेशन बढ़ाया करो हमारा, ताकि हमको भी अच्छा लगे और आप सपोर्ट कर रहे हो तो फिर अच्छा ही रहेगा। तो बस आपको नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए आप देखते रहो प्लेलिस्ट में जाकर। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।